Welcome to Math Solutions Foundation. इस वीडियो में रिप्रेजेंट करेंगे स्क्वायर रूट ऑफ 9.3 ऑन द number line. तो पूरी तरह समझ जाएंगे आप कि स्क्वायर रूट ऑफ 9.3 number line पर कहाँ लाई करेगा। जैसे आपके पास number line है, आपको फाइंड करना है कि यहाँ पर यदि जीरो है तो कितना दूर के बाद, कितना दूरी पर कौन सा पॉइंट होगा जहाँ पर स्क्वायर रूट ऑफ 9.3 लाई करेगा, हमें ये फाइंड करना है। ठीक है, ओरिजिन यहाँ है, कितना दूर वो पॉइंट है जो स्क्वायर रूट ऑफ 9.3 को रिप्रेजेंट करेगा, ये फाइंड करना है हमें। इसके लिए आपको जरूरत पड़ेगी ruler, compass and protractor. The first step, सबसे पहले 9 जो यहाँ पर लिखा है स्क्वायर रूट के अंदर जो दिया हुआ है 9.3, उतने लेंथ का लाइन सेगमेंट खींचेंगे एक। देखिए 9.3 सेंटीमीटर का लाइन सेगमेंट खींचने के बाद हमें जो सेकेंड स्टेप करना है, यहाँ पर जो पॉइंट मिला इस पॉइंट से 1 सेंटीमीटर फर्दर, 1 सेंटीमीटर और हमें इसको इंक्रीज कर देना है। यदि हम यहाँ से 1 सेंटीमीटर खींचते हैं तो हो जाएगा 10.3। अब इन सभी का हम नेमिंग कर लेते हैं, जैसे कि ये पॉइंट हमने खींचा तो ये पॉइंट को मान लेते हैं कि ये ए है, this is A and this is B and this is C. हमें ए से बी हमने खींचा 9.3 सेंटीमीटर और ये है 1 सेंटीमीटर। अब थोड़ा सा ध्यान समझिएगा, जो थर्ड स्टेप है, ए और सी को डायमीटर मान करके हमें एक सेमी सर्कल ड्रा करना है। तो सेमी सर्कल ड्रा करने के लिए हमें मिडिल पॉइंट चाहिए, मतलब ए और सी का मिडिल पॉइंट फाइंड करना पड़ेगा पहले। कंपास को यहां पर सेट करिए ए पर और इसका सूटेबल लेंथ लेकर के मिडिल पॉइंट से थोड़ा सा आगे बढ़ा करके हम यहां पर आर्क खींचेंगे। देखिए ए को सेंटर मान करके हम यहां पर एक आर्क खींचेंगे। तो ए को सेंटर मान करके हमने एक आर्क खींच लिया, दूसरे साइड भी खींच लेंगे एक आर्क। अब सी को सेंटर मान करके और उतना ही लेंथ लेकर जितना लिए थे हम यहां पर आर्क दूसरा खींचेंगे, यहां भी आर्क खींच लेंगे। तो हमें जो पॉइंट्स मिले यहां पर, ये पॉइंट और ये पॉइंट, इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर देंगे। इनको ज्वाइन करने के बाद हमें ये मिडिल पॉइंट मिल चुका है। देखिए जो नेक्स्ट स्टेप हमारा है वो है ओ को सेंटर मान करके और ए ओ लेंथ लेकर के, मतलब ओ से ए तक जितना लेंथ है यही हमारा हाफ है किसका, ए सी का, ए सी का हाफ लेंथ लेकर के, मतलब वही ए ओ लेंथ लेकर के हम यहाँ पर एक सेमी सर्कल ड्रा करेंगे।
सेमी सर्कल ड्रा करने के बाद इस बी पॉइंट से हमें एक परपेंडिकुलर लाइन खींचनी है। तो यहाँ पर रखिए बी पॉइंट पर, यहाँ पर देख रहे हैं आप 90 डिग्री यहाँ है, तो यहाँ पर हम मार्किंग कर लेते हैं। तो हमने मार्किंग कर लिया। अब यहाँ से बी से इस पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे। देखिए हमने बी पॉइंट पर परपेंडिकुलर लाइन खींचा जब, तो इस सेमी सर्कल को एक जगह यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहा है यह परपेंडिकुलर लाइन। ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस पॉइंट का हम नाम ले देते हैं, इसका नाम हो जाएगा डी। और बी डी जो है, बी डी जो लेंथ है, ये इंपॉर्टेंट क्यों है डी, क्योंकि बी डी जो लेंथ है वह एक्चुअली अंडर रूट ऑफ 9.3 लेंथ का है। मतलब यहाँ से लेकर के, इस पॉइंट से लेकर के यहाँ तक अंडर रूट ऑफ 9.3 है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। सोचिए हमने ये एग्जैक्टली फाइंड कर लिया कि बी डी लेंथ, ये जो बी डी लेंथ होगा वो स्क्वायर रूट ऑफ 9.3 होगा। अब बस करना क्या है हमें, यदि हम ए सी जो लाइन सेगमेंट हमने ड्रा किया था, ए सी कितना था 10.3 सेंटीमीटर, यदि हम इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर दें आगे की तरफ और इसको हम number line की तरह एज्यूम करें कि ये number line है, तो यहाँ पर बी को सेंटर मान करके और बी डी रेडियस लेकर के यदि हम यहाँ से एक आर्क खींचेंगे तो आर्क जहाँ पर ये स्ट्राइक करेगा इस number line को, वही पॉइंट उतना भी लेंथ तो इतना ही होगा जितना ये स्क्वायर रूट ऑफ 9.3 है। तो यहाँ पर आर्क खींचने के बाद ये जो, जो पॉइंट मिलेगा, ये जो पॉइंट मिला हमें यही पॉइंट है। जब आर्क खींचा हमने तो ये जो पॉइंट ई मिला वो एक्चुअली यदि बी, जो बी पॉइंट है यदि इसको जीरो माना जाए तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक यही हो, ये भी होगा स्क्वायर रूट ऑफ 9.3, क्योंकि आर्क खींचे हमने, आर्क जब खींचा है तो रेडियस हर जगह बराबर होता है, तो बीई जो होगा, बीई वो बीडी के बराबर होगा। तो जब बीई बराबर बीडी होगा तो दोनों किसके बराबर है, दोनों बराबर है स्क्वायर रूट ऑफ 9.3 के। तो हमारा लेंथ हमने ड्रा कर लिया। देखिए यहाँ यदि हम बी पॉइंट को जीरो माने तो यहाँ से यहाँ तक ये ओ ई, ओ ई जो लेंथ होगा वो स्क्वायर रूट ऑफ 9.3 है। तो हमने रिप्रेजेंट कर लिया एक्चुअली number line पर। इसको एक बार हम लोग रिवीजन कर लेते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले आप लाइन सेगमेंट खींचोगे यहाँ ए पॉइंट से बी पॉइंट तक, ठीक है। कितना लेंथ लेना होगा, जितना यहाँ पर दिया हुआ है 9.3। तो ए से यहाँ बी तक एक लाइन सेगमेंट खींच लोगे, उसके बाद बी से इस बी से सी तक हम 1 सेंटीमीटर और खींच लेंगे, ठीक है। उसके बाद ध्यान देना आप ए और सी का जो लेंथ है इसका मिडिल पॉइंट फाइंड करेंगे। मिडिल पॉइंट फाइंड करने के लिए हमें आर खींचना पड़ेगा, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। तो आर खींचेंगे तो यहाँ पर हमें इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर देंगे तो मिड पॉइंट मिल जाएगा। यहाँ पर मिड पॉइंट जब मिलेगा तो इस मिड पॉइंट को सेंटर मान करके और रेडियस इतना लेंगे, और रेडियस इतना लेने के बाद हम एक यहाँ पर सेमी सर्कल खींचेंगे और सेमी सर्कल खींचने के बाद हम जो, हमने जो ये बी पॉइंट बनाया था, इस बी पॉइंट पर परपेंडिकुलर लाइन ड्रा करेंगे यूजिंग कंपास, सॉरी प्रोटेक्टर, या फिर कंपास का भी यूज़ कर सकते हैं, जिसका भी आप जो भी कंफर्टेबल हो आपके लिए। तो यहाँ पर बी पॉइंट से ये जो हमने ड्रा किया, जिस पॉइंट पर कट किया इस सेमी सर्कल को, वही पॉइंट जहाँ पे कट किया, बी से डी का जो लेंथ है वही है स्क्वायर रूट ऑफ 9.3। और स्क्वायर रूट ऑफ 9.3 को जब हमने ये बी डी फाइंड कर लिया तो इसी को हमने प्रोजेक्ट कर दिया यहाँ पर एक आर खींच करके, तो यहाँ से बी से लेकर ई तक जो हमें ये लेंथ मिला वही है हमारा स्क्वायर रूट ऑफ 9.3। तो यदि हम इसको number line माने और number line पर यदि हम बी को जीरो ओरिजिन कंसिडर करें और ई पॉइंट जो हमारा मिलेगा वही पॉइंट होगा representation of square root of 9.3।